Welcome to the channel dear students. ये आपकी class 9th की बुक moments का फोर्थ यूनिट है, in the kingdom of fools by A K Ramanujan. और ये स्टोरी चार लोगों के बीच में है। एक दो इडियट राजा और मंत्री थे उनके बारे में, और दो बहुत ज़्यादा बुद्धिमान लोग थे गुरु और शिष्य के बारे में। तो इसमें फोर मेन करेक्टर्स हैं। So let's see what happened in the story. जो एक किंगडम था उसमें एक राजा था, एक मंत्री था, और वो दोनों ही इडियट थे। उन लोगों ने क्या डिसाइड किया कि अब वो अपने राज्य को दूसरे तरीके से चलाएंगे, जैसे सबके राज्य में काम होता हम लोग उस तरीके से नहीं करेंगे। और लोगों ने ये डिक्लेरेशन करा दी कि रात को दिन की तरह जिया जाएगा और दिन को रात की तरह। It means रात में सब लोग अपने वर्क पर जाएंगे, सब लोग अपने खेतों पर और अपने जो भी रेगुलर जॉब करते हैं वो सब रात में करेंगे, और जो दिन में था तो दिन में आपको सोना पड़ेगा, जो आपका रात का काम था। और ये भी कहा था कि जो इस बात को नहीं मानेगा उसे फांसी की सज़ा दी जाएगी। सब लोग बहुत घबरा गए थे और मौत के डर की वजह से सब लोगों ने सोचा कि हम लोग इनकी बात को मान लेते हैं, और सब लोग ऐसे ही करने लगे। लोग दिन में पूरा टाइम सोते थे और रात में ही अपना सब पूरा काम करते थे। कुछ दिन ऐसे ही बीत गए, तब वहाँ पर दो लोग आए, और वो दो लोग थे, एक गुरु था और एक शिष्य था। उन लोगों ने देखा तो सारा जो नगर था बहुत सुंदर था, लेकिन वहाँ पर उन्हें कोई दिख नहीं रहा था, because that was day and day में तो वहाँ पर ये रूल था कि सब लोग सोएंगे, इसलिए सब लोग सो रहे थे। जब वो ढूंढते ढूंढते शाम हो गई तो धीरे धीरे नगर में बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ गई और बहुत चहल पहल हो गई। It means सब लोग जग गए और सब लोग अपने काम पर लग गए। तो इन लोगों ने सोचा ऐसा कैसा है। फिर उन लोगों को जब भूख लगी तो उन लोगों ने सोचा कि हम लोग कुछ खाने के लिए ले लेते हैं। जब वो लोग शॉप में गए तो उसने कहा कि आप कुछ भी लो, वो एक डुड्डू में ही मिलेगा। डुड्डू वहाँ की करेंसी थी। तो जो शिष्य था वो बहुत खुश हो गया कि हम चाहे जितनी महंगी से महंगी सी चीज़ हो और चाहे छोटी चीज़ हो, सब कुछ एक डुड्डू में ही मिल रहा है। उन लोगों ने खूब सारा खाने वाला सामान खरीदा और जा कर के खाया पिया। उसके बाद में रात में जो उसका गुरु था उसने कहा कि देखो, मुझे लगता है ये मूर्खों का राज्य है और हमें यहाँ रुकना नहीं चाहिए, इसे छोड़ देना चाहिए, क्योंकि पता नहीं वो लोग अगले पल क्या करें। लेकिन जो शिष्य था वो तो बहुत होशियार था और वो राज अपने गुरु की बात को सुनने को तैयार नहीं था, क्योंकि वहाँ पर उसे सब कुछ बहुत कम पैसों में खाने पीने के लिए मिल रहा था। उस वो वहाँ से नहीं गया, लेकिन गुरु ने कहा तुम अगर रुकना चाहते हो रुको, मैं तो जा रहा हूँ, और वो चला गया। जो शिष्य था वो रुक गया। पूरे दिन भरपेट केला, घी, चावल, गेहूँ, जो इस तरीके की चीज़ें थी वो सब कुछ खा पी करके अपना बस लेटा रहता था और बहुत मोटा हो गया। इस स्टोरी में फिर आगे क्या होता है कि एक बहुत अच्छा दिन था और उस दिन एक चो-, चोर ने एक रिच पर्सन के घर में चोरी की, और चोरी करने के लिए उसने क्या किया था कि दीवार में होल किया और जैसे ही उसके अंदर जा रहा था वो दीवार कमज़ोर थी, उसके ऊपर गिर गई। दीवार उसके ऊपर गिर जाने से वो वहीं पर मर गया। जब उसके साथ के लोग थे उन लोगों ने बताया कि हमारे यहाँ का आदमी लड़का मर गया है, हमारे घर का एक व्यक्ति मर गया है, अब उसकी क्षतिपूर्ति कौन करेगा, उसकी भरपाई कौन करेगा? तो राजा कहता है कि तो ठीक है, जिसके घर की दीवार है हम लोग उसी को बुलाते हैं। उस रिच पर्सन को बुलाया गया। तो उसने कहा कि देखिए ये भले ही मेरे घर की दीवार है और इसने मेरे घर, ये मेरे घर पे ही मरा है, लेकिन ये दीवार जिसने बनाई थी गलती उसकी है। तो राजा कहता है हाँ ये बात भी है। फिर वो कहता है ठीक है, उस मिस्त्री को लेकर के, वो मिस्त्री अब बूढ़ा हो गया था क्योंकि वो दीवार तो उस रिच पर्सन के फादर के टाइम की थी। तो उसने कहा कि जी साहब मैंने बनाया घर। तो बोले कि तुमने इतना मजबूत क्यों नहीं बनाया, तुमने इतना नज बनाया कमज़ोर कि बताओ किसी व्यक्ति के ऊपर गिर गया वो तो मर गया। तो उसने कहा देखिए इसमें मेरा कोई दोष नहीं, जब मैं ये दीवार बना रहा था तो एक लड़की थी जो बार बार रोड के उस तरफ से इस तरफ आ रही थी और इस तरफ से उस तरफ जा रही थी, उसके पायल की आवाज़ से मैं बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो गया और मुझसे ये दीवार कमज़ोर बन गई। तो राजा कहता है तो अब क्या हो सकता है? तो उसने कहा कि मैं उस लड़की को जानता हूँ, वो अभी भी है, मैं उसको बुला करके लाता हूँ। अब वो लड़की बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, जब वो आती है तो राजा कहता है कि देखो तुम्हारी वजह से ये दीवार अच्छी नहीं बना पाया और दीवार एक आदमी के ऊपर गिर गई, वो मर गया है, अब तुम्हें मौत की सज़ा मिलेगी। तो वो लड़की कहती है इसमें मेरा कोई दोष नहीं है राजा साहब, क्योंकि जो वहाँ पर एक ज्वेलर था जिसके यहाँ मैंने अपनी ज्वेलरी बनने के लिए डाला था, तो वो हर बार बस यही कह रहा था कि आप थोड़ी देर में आ जाइएगा, आपको मिल जाएगी। इस तरीके से कहते कहते उसने अपने घर में मुझे कम से कम आठ दस बार बुलाया, उसी टाइम पे इसने मुझे देखा होगा, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। तो राजा कहता है बात तो सही है। तो फिर हम उस ज्वेलर को पकड़ते हैं, उस ज्वेलर को लेकर के आए। तो वो ज्वेलर बेचारा बड़े उससे काइंडली बोलने लगा कि देखिए राजा साहब, इसमें मेरा कोई दोष नहीं है, मुझे एक रिच पर्सन का ऑर्डर आया था कि उनकी ज्वेलरी मुझे पहले बना के देनी पड़ेगी, आप तो रिच पर्सनस को जानते ही कैसे होते हैं, इसलिए मेरे ऊपर दबाव था और मैं इसकी ज्वेलरी नहीं बना पा रहा था। तो राजा कहता है इसका मतलब ये सारे फसाद की जड़ तो वो रिच पर्सन ही है, और वो रिच पर्सन कोई और नहीं था, जिसकी घर की दीवार टूटी थी वो वही रिच पर्सन था। अब वो परेशान हो गया कि अब मैं फांसी मुझे मिलेगी। तो वो कहता है देखिए जो ये टाइम था, जिस टाइम पे जिस ज्वेलर को, जिसने ज्वेलर को ऑर्डर दिया था वो तो मेरे फादर थे, मैं थोड़ा ना था, और मेरे फादर के टाइम पे ये सब काम हुआ था तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो राजा ने कहा देखो तुमने अपने फादर की सारी चीज़ ली है तो फिर उनके पाप भी तुम्हें को भोगने पड़ेंगे और तुम्हें सूली पे सज़ा मिलेगी। अब वो परेशान हो जाता है। जो जब उसके लिए सूली तैयार की गई तो वो सूली थोड़ी सी लूज़ थी, यानी उसके ऊपर फिट नहीं आ रही थी। अब राजा कहता है, क्योंकि राजा मूर्ख, उसके मिनिस्टर मूर्ख, तो कहते हैं हम लोग ऐसे व्यक्ति को ढूंढते हैं जो इस सूली में फिट हो जाए। और वो जो शिष्य था जो मोटा हो गया था उसी को पकड़ा गया, क्योंकि वो काफ़ी मोटा हो गया था, उसमें फिट होने लायक था। उसके बाद में उसको लाया जाता है और उसको सूली में सूली में चढ़ाने के लिए बहुत सारे तैयारी होने लगती है। अब वो घबरा जाता है, अपने गुरु को याद करता है कि एक दिन मेरे गुरु ने कहा था कि इन लोगों का कोई भरोसा नहीं है, ये हमारे साथ क्या कब कर दें।
अगर मैंने उनकी बात मानी होती तो आज ऐसा नहीं होता। अपने आँखों को बंद करके अपने गुरु को उसने याद किया। गुरु उसके अंतर्यामी थे और बहुत चमत्कारी भी थे और उनको बहुत नॉलेज था। वो जैसे अपने गुरु के शिष्य की आवाज़ उन्होंने अपने हार्ट से सुनी, वो उसको बचाने के लिए वहाँ पर आ गए और उन्होंने थोड़ा सा कुछ अपने शिष्य के कान में कहा। उसके बाद में गुरु कहने लगे कि आप इसे हैंग मत करिए, मुझे हैंग कर दीजिए। तो वो शिष्य कहता नहीं, मुझे फांसी दीजिए। तो गुरु कहता नहीं, मुझे दीजिए। इस तरीके से दोनों ने अपनी लड़ाई बढ़ा दी और दोनों लड़ने लगे। अब राजा सोच रहा है कि मौत से सब सबको ही डरता है, ये दोनों क्यों मरना चाहते हैं। फिर राजा ने उस गुरु से पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप क्यों मरना चाहते हैं। तो राजा को वो एकांत जगह में ले जाता है जहाँ पर उसके मिनिस्टर कुछ सुन ना पाए और राजा से कहता है देखिए आप किसी को बताइएगा मत, मैं मुझे एक लोगों ने बताया था कि जो आपके हाथों मृत्युदंड जिसे मिलेगी और जिसको इस राज्य में सूली चढ़ाई जाएगी वो इसका भावी राजा होगा और दूसरे नंबर पर जिसको हैंग किया जाएगा वो इसका मंत्री होगा। अब राजा थोड़ा सा उसका दिमाग ख़राब हो, तो वो वैसे भी पागल था, तो वो सोचता है कि क्यों ना ऐसा किया जाए। उसने अपने मिनिस्टर को बुलाया, उससे कहा कि देखो ये ऐसा ऐसा बोल रहा है, हम दोनों ही मर जाते हैं, मैं राजा बन जाऊंगा और तुम मंत्री बन जाना। मिनिस्टर भी तैयार हो जाता है। अब वो दोनों जाते हैं अपने सैनिक के पास, उसे कहते हैं देखो रात में जो भी तुम्हारे पास आए पूरा कवर किया हुआ, तुम्हें उसको पहले फांसी में चढ़ाना जो पहले तुम्हारे पास आए। मिनिस्टर मान गए जो उसके सैनिक थे। बस उन दोनों को छोड़ दिया और गुरु और शिष्य को, और वो राजा और मिनिस्टर ही खुद कवर होकर के वहाँ पर सैनिकों के सामने आ गए। उन दोनों ने दोनों को फांसी चढ़ा दी और उनको वहाँ उनकी डेड बॉडी को जहाँ पर ये पक्षी वगैरह खाते हैं वहाँ पर डाल दिया गया। जब उन लोगों ने उनका फेस देखा तो उन्हें पता चला कि ये तो हमारे राजा और मंत्री हैं। वो दौड़ करके उन्हीं लोगों के पास पहुँचे जिन लोगों ने ये काम किया था। इट मीन्स गुरु और शिष्य, क्योंकि उन्हीं का ये दिमाग का काम था। उनसे कहा कि आपने ऐसा कैसे किया, हमारे जो राजा थे वो तो मर गए, मंत्री भी मर गए, अब तो कोई बचा नहीं है, हमारे नगर की रक्षा कौन करेगा। फिर उसके बाद में वो कहते हैं कि हम लोगों को अब तो एक राजा और एक मंत्री की आवश्यकता है। तो उसमें से एक व्यक्ति ने कहा उस शिष्य से कि आप हमारे यहाँ राज्य कीजिए। तो वो जो गुरु था वो तो नहीं माना, लेकिन उसके बाद में मनाने के बाद वो मान गए। वहाँ का वो जो राजा गुरु था वो राजा बन गया और जो उसका शिष्य था वो मंत्री बन गया। फिर उसने उन लोगों नगर के वासियों से कहा कि देखिए अब जो नगर का राज्य होगा वो हमारे अकॉर्डिंग चलेगा। बस उन लोगों ने जैसे सब राज्यों में होता था उसी तरीके से वहाँ के सारे रूल्स चेंज कर दिए और वहाँ पर वो जैसा वो स्टेट था वो अदर स्टेट के जैसा वो भी किंगडम हो गया। सो दैट्स इट, ये आपकी स्टोरी यहीं पर कंप्लीट।